तो यार हर कोई नोटिस कर रहा है akshay kumar की movies एट box office धीरे धीरे बात हाथ से निकलती चली जा रही है। कायदे से तो इस पे एक प्रॉपर 200-300 पेज वाली रिसर्च होनी चाहिए ताकि फ्यूचर में कोई पब्लिक फेवरेट एक्टर इस तरह डाउनफॉल का शिकार ना हो जाए। बट इंटरेस्टिंग बात आपको ये बताऊं कि इमोशनली ऊपर ऊपर से हम लोग हवा में कुछ भी बोल देते हैं, लेकिन मैथ्स कभी झूठ नहीं बोलता। आपको पता है पिछले तीन सालों में akshay kumar ने चौदह movies रिलीज की हैं एज लीड एक्टर। कैमियोज की बात नहीं करेंगे, सिर्फ मेन हीरो वाली movies. और काफी लोग आपको एकदम कॉन्फिडेंट होके बोल देंगे कि इन चौदह में से सिर्फ एक या दो movies हिट हैं, जबकि बारह की किस्मत बिल्कुल akshay kumar के जैसी सुपर फ्लॉप जा रही है। तो इस बात में कितनी सच्चाई है बॉस, दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार चौबीस तक फाइनल कितना प्रॉफिट कितना लॉस, सब कुछ इन डिटेल बताऊंगी मैथ्स की भाषा में। और akshay kumar का comeback कैसे, कब और क्यों होगा वो भी विद प्रूफ बताती हूँ आपको। तैयार हो जाओ, जनरल नॉलेज की क्लास शुरू हो रही है। सिक्के की दूसरी साइड देखोगे ना तो akshay kumar इकलौते ऐसे बॉलीवुड एक्टर हैं जिन पे प्रोड्यूसर्स ने तीन साल में दो हज़ार करोड़ लगाए हैं। इतना बड़ा अमाउंट, बाप रे बाप। अच्छा एक चीज यहाँ पे क्लियर कर दूं, कलेक्शन, बजट, ये सारा डेटा मैंने ऑनलाइन वेबसाइट से लिया है, गूगल आर्टिकल में पढ़ा है, खुद से कुछ नहीं बोल रही हूँ, मेरा कोई लेना देना नहीं है, मुझे गाली मत देना। सबसे पहले सबसे नई फिल्म khel khel mein, ये रिलीज हुई एकदम गलत टाइम पे विद stree 2 के साथ क्लैश। भाई वो फिल्म नहीं आंधी है, पाँच सौ करोड़ का तूफान उड़ा दिया। अभी तक akshay kumar की फिल्म ने बत्तीस करोड़ बिजनेस किया है एट प्रेजेंट, जिसमें पच्चीस इंडिया से और सात करोड़ बाहर से आए हैं। बट डराने वाली चीज ये कि फिल्म रीमेक तो थी ही, वो भी ऐसी जिसके अट्ठाईस रीमेक हो चुके हैं, बट बजट बहुत हैवी यार, इंटरनेट पे एक सौ दस करोड़ बोला गया। दूसरी फिल्म इसके कुछ दिन पहले रिलीज हुई थी Sarfira, ये भी रीमेक थी सूर्या की फिल्म सूराराई पोत्र की, जिसने पांच नेशनल अवार्ड एक साथ जीते थे। उस फिल्म का लाइफ टाइम बिजनेस पूरे चौंतीस करोड़, उनतीस इंडिया से और पांच बाहर से आया। इस फिल्म का बजट भी इसका सबसे बड़ा दुश्मन, पूरे सौ करोड़ ऑन इंटरनेट। वैसे एक बात बोलूंगी, ये वाली फिल्म को अगर मैथ्स हटा के देखोगे तो akshay kumar की one of the career best acting से मुलाकात कर लोगे। तीसरी फिल्म अक्षय के करियर की सबसे महंगी पिछले तीन सालों में, बड़े मियां छोटे मियां, इसने टोटल कलेक्शन ग्यारह सौ करोड़ तो नहीं एक सौ ग्यारह करोड़ जरूर किया, अड़सठ इंडिया तैंतीस बाहर से। लोग इसको देख रहे थे पठान जवान की कैटेगरी में और इसका सबसे बड़ा रीजन था फिल्म का सुपर डुपर हैवी बजट, पूरे साढ़े तीन सौ करोड़ बोला गया है ऑनलाइन। तो जो फिल्म सबसे बड़ा comeback हो सकती थी फॉर akshay kumar, वो एक्चुअली में उनके करियर पे सबसे बड़ा धब्बा लगा के गई है। वैसे कंटेंट सच में क्या बोलूं अब। चौथी फिल्म मिशन रानीगंज, ये सच में यार एक कमाल की फिल्म थी, रेस्क्यू मिशन, वो भी रियल लाइफ स्टोरी पे बेस्ड। akshay kumar का टॉपिक सिलेक्शन जबरदस्त था, लेकिन पब्लिक अक्षय से पता नहीं क्यों नाराज है, इसीलिए लाइफ टाइम बिजनेस सिर्फ छियालीस करोड़ आया, इकतालीस इंडिया से और पांच इंटरनेशनल। इस फिल्म के बजट को लेकर थोड़ा कंफ्यूजन है, पचपन या फिर एक सौ बीस करोड़ फीस मिला के मेरे हिसाब से तो ज्यादा ही होगा। Akshay one of the highest paid actor हैं बॉलीवुड में। अच्छा, जो पांचवी फिल्म है वो लास्ट थ्री इयर्स में अक्षय के करियर की सबसे बड़ी सुपर हिट है, इमोशनली भी और मैथ्स के नंबर में भी। ओ एम जी टू फिल्म का सब्जेक्ट, एक्टिंग परफॉर्मेंस और जबरदस्त सोशल मैसेज, मेरे लिए अक्षय उस फिल्म में आइकॉनिक कैरेक्टर थे हैं और हमेशा रहेंगे। हाँ तो इस फिल्म ने डबल सेंचुरी क्रॉस की थी, पूरे 222 करोड़, 178 इंडिया से आया, बाकी 44 बाहर से। और ये नंबर तब जब गदर टू सिनेमाज में चीरफाड़ कर रही थी। और कमाल की बात देखिए, ओ एम जी टू में Akshay Kumar का स्क्रीन टाइम कम था लेकिन स्पेशल था, इसीलिए बजट में सिर्फ 65 करोड़ खर्च हुआ, माने प्रॉफिट में बल्ले बल्ले। लेकिन जो छठी फिल्म है वो सबसे बड़ी डिजास्टर है फॉर Akshay Kumar, सेल्फी। इसका कलेक्शन एकदम लोएस्ट है पिछले तीन साल में रिलीज हुई मूवीज में। सिर्फ 24 करोड़ का बिजनेस किया, 20 इंडिया से और मात्र चार बाहर से आया। फिल्म की ओपनिंग को लेकर कितना मजाक उड़ाया जाता है, पीछा नहीं छोड़ेगा। लेकिन सबसे डिसअपॉइंटिंग चीज है बजट, पूरे 100 crore on remake film. Karan sir के वॉलेट पे कोई लॉक लगाना पड़ेगा, ऐसे कौन खर्च करता है यार। अच्छा, सातवीं फिल्म है राम सेतु। इसका बहुत हाइप था मार्केट में क्योंकि टॉपिक रिलीजन हिस्ट्री के साथ जुड़ा था। फिल्म का टोटल बिजनेस 96 करोड़, 89 इंडिया और 7 फॉरेन। अच्छा, इस फिल्म का बजट भी थोड़ा क्लियर नहीं है, हाईएस्ट 150 बोलते हैं तो लोएस्ट 90 बताया जाता है। खर्चा लेकिन हुआ होगा क्योंकि वीएफएक्स वाली फिल्म थी ये। इसके बाद नंबर आता है कठपुतली का, जिसको लोग बोलते हैं अक्षय ने अपनी इज्जत बचा ली फिल्म ओटीटी पे बेच के, वरना box office सेल्फी से भी कम रह जाता। मुद्दे की बात यह है कि फिल्म को बनाने में 150 करोड़ खर्च किए गए, ऐसा ऑनलाइन लिखा है। और वहीं पे ये भी पढ़ा मैंने कि ओटीटी डील फिल्म की 180 करोड़ में हुई थी। अच्छा, इससे पहले थिएटर्स में आई थी रक्षाबंधन, एक और सॉलिड कंटेंट वाली फिल्म जिसको पब्लिक ने इग्नोर मार दिया। वहां भी आमिर खान के साथ क्लैश था। बिजनेस पूरे 68 करोड़, 57 इंडिया और 11 बाहर वाला, और सरप्राइजिंगली बजट काफी कम, सिर्फ 70 करोड़ बताया जाता है। इस बार मामला कांटे का था, फिल्म हिट होते होते रह गई। इसके बाद एक और अक्षय के करियर की हैवी बजट फिल्म सम्राट पृथ्वीराज, जिसके रिलीज से पहले ही लोगों ने भविष्यवाणी कर दी थी box office की हिस्ट्री बदलने की। ऐसा बताते हैं कि पूरे 300 करोड़ लगाए गए थे फिल्म को बनाने में, बट अंदर की खबर यह है कि 200 में मामला निपट गया था। बट box office रिजल्ट बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटिंग। इस फिल्म ने अक्षय के स्टारडम और एक्टिंग प्लस काम में जल्दबाजी तीनों पे सवाल खड़े कर दिए थे। 90 करोड़, 80 देसी, 10 विदेशी। इसके पीछे एक और रीमेक फिल्म बच्चन पांडे, जिसको काफी लोग अंडर एस्टिमेट करते हैं क्योंकि फिल्म ने 74 करोड़ का बिजनेस किया था, 60 इंडिया और 14 फॉरेन। लेकिन फिर से गड़बड़ वाली चीज है बजट, जो पूरे एक सौ पैंसठ करोड़ बताया जाता है। फिल्म में पैसे कहाँ लगे मुझे समझ नहीं आया। अक्षय की फीस पे लोग उंगली उठा रहे थे। इसके बाद दूसरी ओटीटी रिलीज माने टेक्निकली पहली ओटीटी फिल्म अतरंगी रे, ये शायद सबसे कम बजट फिल्म है फॉर अक्षय, ओनली 45 करोड़, कैमियो जैसा भी बोल सकते हो। अब फिल्म को लेकर पब्लिक का रिएक्शन मिक्स था, किसी को बहुत ही ज्यादा पसंद थी या फिर किसी को एकदम इलॉजिकल, बीच में कोई नहीं बोला। ओटीटी डील बताते हैं 80 करोड़, प्रॉफिट है गुरु। अब बारी है अक्षय की सबसे कमाऊ फिल्म जिसने धागा खोल दिया था box office का, सूर्यवंशी, जिसको काफी लोग क्रेडिट किसको देना है इस पर लंबा डिबेट करते हैं। लेकिन मुद्दे की बात, फिल्म ने पैसा दबा के छापा, 300 से थोड़ा सा कम 293 करोड़ आया, दो देसी और बासठ विदेशी बाहर से कमाया। लेकिन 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 ये ओ एम जी टू के मुकाबले कम सक्सेसफुल मानी जाएगी क्योंकि पैसा बहुत लगा था 200 करोड़ के करीब बजट लिखा है ऑनलाइन। अब लास्ट में बात फोर्टीन और आखिरी फ़िल्म जिससे अक्षय ने बॉलीवुड के लॉकडाउन का ताला तोड़ फेंका था, बेल बॉटम, इसका box office टेक्निकली मैटर नहीं करता। फिर भी फ़िल्म ने अच्छा खासा 53 करोड़ का कलेक्शन किया था, जिसमें 39 इंडिया से और पूरा 14 करोड़ बाहर से आया, वो भी तब जब कोविड ने सबको घर में बंद कर रखा था। लेकिन टेंशन वाली बात, फिर से फ़िल्म का बजट जो 160 करोड़ बताया जाता है, ये तब जब अक्षय करियर में बहुत ऊपर थे, इसीलिए पैसा पानी की तरह बह रहा था। तो बॉस, इस हिसाब से 2021 से 2024 के अंदर अक्षय ने टोटल 14 मूवीज़ में काम किया, जिन पे ऑलमोस्ट 1925 करोड़ का बजट खर्च किया गया। और जितना कमज़ोर आप खिलाड़ी भैया को समझते हो, वो सिर्फ़ दिमाग का धोखा है, क्योंकि box office को इन्होंने 1400 करोड़ कमा के वापस भी दिए हैं। अब आप ये मैथ्स मत लगाने लगना कि 1900 माइनस चौदह माने 500 करोड़ का नुकसान। ना जी, ऐसा नहीं होता है। फ़िल्म को बनाने से बेचने तक बहुत कुछ बदल जाता है। थिएटर तो सिर्फ़ एक ज़रिया है इनकम का, बाकी डिजिटल राइट्स हैं, ओटीटी डील है, म्यूज़िक प्राइस है, काफ़ी चीज़ों से पैसा बनाया जाता है। इसीलिए शायद आपको यकीन नहीं होगा अगर मैं बोलूँ अक्षय का टोटल लॉस शायद ज़ीरो होगा, कितना? शून्य ज़ीरो। उल्टा ये प्रॉफिट में बैठे होंगे मैथ्स की भाषा में। तभी तो न्यूज़ आ रही है कि सिद्धार्थ आनंद अक्षय के साथ बिग बजट एक्शन फ़िल्म बना रहे हैं, पैसा लगाने को प्रोड्यूसर्स पीछे नहीं हट रहे हैं। बट मुझे क्या लगता है अक्षय का असली कमबैक 2025 नहीं 2026 में शुरू होगा, क्योंकि वहां पे स्त्री पार्ट थ्री आएगा जिसमें सरकटा कैमियो नहीं लीड की तरह वापस आएगा। सोचो जब एक छोटा सा कैमियो लोगों को अक्षय की कॉमेडी टाइमिंग के प्यार में दोबारा डुबा सकता है, तो बंदा हेरा फेरी थ्री से क्या क्या नहीं करेगा। ये फ़िल्म अल्टीमेट कमबैक होने वाली है फॉर अक्षय पाजी। इसका कलेक्शन कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, एक फ़िल्म से सारा प्रॉफिट लॉस का गणित बदल जाएगा गारंटीड। लेकिन टेंशन वाली बात अभी भी पता है क्या है, सिर्फ़ आईएमडीबी पे जाके चेक करोगे तो upcoming movies में 16 प्रोजेक्ट्स का नाम लिखा है। स्काई फोर्स नेक्स्ट है जो शायद एक दो महीने में आ जाएगी, सिंघम अगेन में कैमियो है, इवन कन्नप्पा में भगवान शिव का अवतार लेंगे। फिर अगले साल वेलकम टू जंगल, इसके फ्यूचर पे डाउट है लोगों को, और हाउसफुल फाइव भी आ रही है जिसका बजट बॉलीवुड कॉमेडी में सबसे ज्यादा बताया जा रहा है। एक साल में चार पांच छह मूवीज रिलीज करना ये बहुत नुकसान करेगा किसी भी एक्टर को, और ये बात अक्षय को समझनी पड़ेगी तभी जाके पब्लिक थिएटर में कमबैक करेगी। वैसे एक बात नोटिस की आपने, बंदा जिस फ़िल्म में कैमियो करता है उसको छू के सोना बना देता है। रोल लंबा नहीं बड़ा होना चाहिए। अक्षय सर प्लीज समझ जाओ। पूरा केस स्टडी हो गया, अब डायरेक्ट सवाल, Akshay Kumar comeback possible yes और नो? आप अपना बताओ, अक्षय को देखने जाओगे थिएटर कब, क्यों और कैसे? बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.